स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Uttar Pradesh circle PSA question paper है 2020 का। तो जितने भी डिपार्टमेंट के क्वेश्चंस हैं तो इसमें हम जीके का भी करेंगे क्योंकि मिक्स जैसे क्वेश्चंस आए हुए हैं और साथ में हमारी रेगुलर क्लासेस चल रही हैं। आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज हमें कर सकते हैं, पीडीएफ आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवा देंगे इन सब क्वेश्चन पेपर्स की। और most important चीज़ आपको ये मत सोचना कि सिर्फ आपको यहाँ से पैटर्न देखना है कि किस तरह का क्वेश्चन पेपर आएगा। क्वेश्चंस जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स के हैं वो रिपीट होते हैं और बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, आपको ये अच्छे से कर लेने हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चंस के बाद मैं ऑप्शंस भी साथ साथ मैं बोलता हूं, तो आप ज़रूर अपने आंसर्स पहले चेक कीजिए, देन मेरे आंसर्स सुनिए और अपने आंसर फिर चेक आप कर सकते हैं कितने आपके क्वेश्चन जो है वो सही हो रहे हैं। तो इस तरह का अगर पेपर आएगा तो आप कितने मार्क्स उसमें ला सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statements are correct. हमें यहाँ पे बताना है कौन से कथन जो है ये सही है। Each postal region in a postal circle is divided into divisions. अब देखिए, अगर हमने ये चीज़ अच्छे से नहीं पढ़ी है, post office guide part one में ऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट में ही हमारा ये आता है कि आपके जितने पोस्टल सर्कल होते हैं उनमें क्या होते हैं, आपके पोस्टल रीजन्स होते हैं। तो उनकी बात की गई है, उनको आपके डिविजन्स में बांटा गया होता है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आते हैं, सर्कल्स आते हैं, उसके बाद हमारे पास आते हैं पोस्टल रीजन्स और सबसे नीचे क्या आते हैं, डिविजन्स। अब सर्कल में क्या होते हैं आपके, सर्कल में होते हैं रीजन, और रीजन्स को आगे फर्दर आपके डिविजन्स में डिवाइड किया गया होता है। Each postal circle is divided into postal regions. तो यहाँ पे वही बात की गई है कि ये वाला जो सर्कल है इसको क्या किया जाता है, रीजन्स में डिवाइड किया जाता है। तो यहाँ पे नीचे ऑप्शंस आपके पास दी गई हैं, आपको ये चीज़ ध्यान से पढ़नी है। यहाँ पे क्या बोला गया है, इनकरेक्ट तो नहीं बोला गया, करेक्ट बोला गया, क्या बोला गया वो आप ध्यान से देख लेना, नहीं तो क्वेश्चंस बहुत सारे ऐसे ही गलत हो जाते हैं। वो क्वेश्चन जो हमें अच्छे से आते हैं हम उनको भी गलत करके आ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें पूछा है कौन सा सही है, तो हमने देख लिया दोनों ही ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ पे ऑप्शंस आपके पास बोली गई only first, only second, both first and second, या फिर none of the, none of the above. तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा होगा आपके पास C, both first and second are correct. Match the following circle name with headquarters. निम्नलिखित सर्कल के नाम को उसके मुख्यालय के साथ आपको सुमेलित करना है। हमें बताना है कि कौन सा किसका मुख्यालय है। तो यहाँ पे ऑप्शन सबसे पहले हम देख लेते हैं, महाराष्ट्र की बात की गई है तो महाराष्ट्र का कौन सा हो जाएगा, महाराष्ट्र का मुंबई हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद कर्नाटका की बात करें तो बेंगलुरु हो जाएगा, मध्य प्रदेश की बात करें तो भोपाल हो जाएगा और राजस्थान की बात करें तो जयपुर हो जाएगा। यानी कि ए की अगर हम बात करें तो हमारे पास फोर्थ के साथ ही जुड़ेगा। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं सभी के साथ पहले ए दिया है, फोर्थ वाले आपके पास दो हैं बी और सी, ठीक है। उसके बाद दूसरे की बात करें कर्नाटक का हमारे पास बेंगलुरु है, यानी कि बी वाले जो थर्ड के साथ होगा। तो इन दोनों में हम देख सकते हैं ये वाले बी में आपका थर्ड है, तो आगे आपको ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, सी ऑप्शन आपकी करेक्ट हो जाएगी। फिर भी आप एक बार चेक कर लें, सी जो है वो सेकंड के साथ जुड़ना चाहिए, यानी कि मध्य प्रदेश सेकंड के साथ कौन सा भोपाल आ जाएगा, और डी जो है आपका राजस्थान वो पहले के साथ जुड़ा हुआ है जयपुर। तो इस तरह से हमारा ये आ जाएगा answer C.
उसके बाद है which of the following statements are factually correct, निम्न में से कौन सा कथन तथ्यात्मक रूप से सही है। सबसे पहली ऑप्शंस बोली गई है एस एस आर एम। तो मैं बार बार वीडियोस में ये चीज़ ज़रूर बोलता हूँ कि एस एस आर एम कौन होता है, ठीक है, एस आर एम कौन होता है, एस पी कौन होता है, एस एस पी कौन होता है, आई आर एम कौन होता है। तो वो आपको बेसिक सी चीज़ें पता होनी चाहिए, आपको क्वेश्चंस में आसानी होती है। तो सबसे पहले अगर आपकी उनकी फुल फॉर्म पता है तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। S S R M senior superintendent of railway mail service या फिर एस आर एम यानी कि superintendent of railway mail service is the administrative in charge of all the post offices, ये सभी डाकघरों का प्रशासनिक प्राधिकारी होता है। दूसरा बोला गया S S P senior superintendent of post office या फिर S P superintendent of post office is the administrative in charge for all R M S office and sections, सभी अनुभागों और कार्यालयों के लिए ये प्रशासनिक अधिकारी होता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या पूछा गया, हमें बतानी है कौन सी सही है। Only first is correct, only second is correct, both are correct, neither first और नोर सेकंड इज करेक्ट, यानी कि दोनों में से कोई भी सही नहीं है। क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास डी, दोनों ही सही नहीं है। आप देखिए सुपरिटेंडेंट जो होता है, सीनियर सुपरिटेंडेंट, वो आपके post office का इंचार्ज होता है, उनका प्रशासनिक अधिकारी होता है, ना कि रेलवे मेल सर्विस के कार्यालय और अनुभागों का। और दूसरा हमारे पास जो senior superintendent of railway mail service है वो आपके अनुभागों और कार्यालयों का होता है। तो यहाँ पे हमारे पास दोनों में से कोई भी सही नहीं है, दोनों उल्टा करके दिए हुए हैं। उसके बाद हमारे पास बड़ी सी full form of P N O P, P N O P की फुल फॉर्म हमें बतानी है, पार्सल नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन प्रोजेक्ट। दूसरा हमारे पास post office networking and office procedures, postal network office procedures या फिर पार्सल नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास ये parcel network optimisation project, A option आपकी सही हो जाएगी। After the implementation of C S I every post office is given, तो आपको पता है I T modernisation के लिए आपके पास कोई भी ऐसी पीडीएफ नहीं है जो आपके सारे क्वेश्चंस को, सारे टॉपिक्स को कवर करे अच्छे से, तो आपको ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में ही करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हम देखिए 40 क्वेश्चन पेपर्स आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो इसमें क्या है आपके हर एक क्वेश्चन पेपर में 10 आपके आईटी मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट के क्वेश्चंस होंगे, तो उस हिसाब से टोटल 40 क्वेश्चन पेपर्स में से 400 क्वेश्चंस आपके बनते हैं। उसमें मान लीजिए 100 क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं, लेकिन 300 क्वेश्चंस जो हैं वो आपको करने को मिलेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वही रिपीट होंगे, तो वो आपको एक जगह आपकी अच्छी मेरिट में लेके जाएंगे आपको, तो वो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। तो यहाँ पे हमारे पास जो चीज़ बोली गई है वो क्या बोली गई है कि आपके जो सी एस आई है उसके लागू होने के बाद, कोर सिस्टम इंटीग्रेटर के लागू होने के बाद सभी डाकघरों को क्या दिया गया, सोल आईडी दी गई, ठीक है। उसके बाद हमारे पास फैसिलिटी आईडी दी गई, यूज़र आईडी या फिर पीओ आईडी दी गई। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आपके पास, बी, फैसिलिटी आईडी जो है वो दी गई, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
A remotely managed franking machine can be issued to a vendor through a valid license issued by remotely managed franking machine किसी भी विक्रेता को किसके वैध लाइसेंस के अधीन जारी की जाती है? रिमोटली मैनेज्ड फ्रैंकिंग मशीन का जो लाइसेंस होता है वो किससे आपको प्राप्त होगा? सीनियर पोस्ट मास्टर, वरिष्ठ पोस्ट मास्टर जो है उससे, assistant superintendent of post office ASP से, या फिर एसएसपी से, senior superintendent of post office, या फिर सब पोस्ट मास्टर। हमने क्या पढ़ा है, हेड ऑफ डिवीजन एचओडी जो होता है वो आपके फ्रैंकिंग मशीन के लाइसेंस को जारी करता है। अब हेड ऑफ डिवीजन कौन होता है, सुपरिटेंडेंट होता है या सीनियर सुपरिटेंडेंट होता है, तो उस हिसाब से सी ऑप्शन आपकी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। Which of the following statements regarding remotely managed franking machine is correct? Remotely managed franking machine के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? An advertisement may appear alongside the date stamp impression. दिनांक स्टैम्प के साथ एक विज्ञापन आप प्रदर्शित कर सकते हैं, इसमें आपको ज्ञापन देने की सुविधा मिल जाती है। The frank impression must preferably be at the top right hand corner of the article. और जो आर्टिकल है उसके आपको जहाँ तक हो सके संभव यहाँ पे, ठीक है, आपके आर्टिकल के टॉप राइट हैंड कॉर्नर पे, यानी कि यहाँ पे इसको आपको चिपकाना है, आप जो लगाएंगे यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस क्या बोली गई हैं, ओनली फर्स्ट है, तो यहाँ पे पूछा क्या गया है, करेक्ट पूछा गया है, only first, only second, both second and first, या फिर नाइदर फर्स्ट और नोर सेकंड। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा आएगा आपके पास ही दोनों ही ऑप्शंस जो आपके पास दी हुई हैं ये सही हैं। Registered letter can be deliver to, पंजीकृत जो लेख होता है इसका वितरण किसको किया जाएगा? ऑप्शन है आपके पास एड्रेस ही ओनली, एड्रेस ओनली, ठीक है, यानी कि केवल पते पर आपको करना है, एनी वन किसी को भी आप कर सकते हैं, नन ऑफ the above. यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास है एड्रेस ही ओनली, ये केवल आपको प्राप्तकर्ता को ही देना है, पंजीकृत पत्र जो है हमेशा प्राप्तकर्ता को ही देना है। स्पीड पोस्ट आर्टिकल को आप उसके घर के मेंबर्स को भी दे सकते हैं, लेकिन पंजीकृत पत्र नहीं आप देंगे। Weight of a registered parcel that can that is addressed to a branch post office shall not exceed. एक पंजीकृत पार्सल का वजन जो एक शाखा डाकघर को संबोधित किया जाता है कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए, वजन उसका कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए, 20 किलोग्राम, 10 किलोग्राम, 4 किलोग्राम या इनमें से कोई भी नहीं। तो क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास बी, 10 किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। जब भी आप बीओ से पार्सल को बुक करते हैं किसी को पार्सल को, या फिर आप बीओ के लिए उसको बुक कर रहे हैं, तो 10 किलोग्राम से आप उसको अधिक बुक नहीं कर सकते हैं। और अनरजिस्टर्ड पार्सल होता तब 4 किलोग्राम से अधिक नहीं होगा। Registration of an article is compulsory in which of the following cases. इनमें से किस मामले में एक लेख का पंजीकरण जो है वो अनिवार्य है? ऑप्शन है आपके पास parcel exceeding 10 KG, parcel exceeding 4 KG, insured articles, VP articles. तो हमें बताना है कौन से मामले में रजिस्ट्रेशन जो है वो कंपलसरी है।
तो यहाँ पे ऑप्शंस हमारे पास देखिए, जब भी कोई पार्सल चार किलोग्राम से अधिक होता है या फिर इंश्योर्ड पार्सल होता है या फिर बीपी पार्सल होता है, तब आपको क्या करना पड़ता है, उनकी इंश्योरेंस कर, सॉरी आपके उनकी रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है। और ये ऑप्शन आपके पास गलत है, ठीक है, क्योंकि चार किलोग्राम से अधिक है तभी आपको उसकी रजिस्ट्रेशन करवा देनी है। तो यहाँ पे हमारे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा, ऑप्शन है आपके पास उपयुक्त सभी आपकी सही है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, सेकंड थर्ड और फोर्थ, या फिर थर्ड और फोर्थ। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका सी, सेकंड थर्ड और फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है। अब कुछ एक बोलेंगे हाँ बिल्कुल दस किलोग्राम वाले पार्सल की भी रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, ठीक है, क्योंकि चार किलोग्राम से अधिक है तभी उसकी रजिस्ट्रेशन कर देनी है। पॉइंट के हिसाब से देखेंगे तो आपके यही तीन पॉइंट सही है, लेकिन आप अपना दिमाग चलाएंगे ज़्यादा और आप सोचेंगे तो बिल्कुल ये भी आपका सही हो सकता है आंसर, लेकिन ये सही नहीं है। आपका चार किलोग्राम से अधिक पार्सल होगा तभी आपको उसकी बुकिंग करवानी है, ठीक है, दस किलोग्राम तक होगा तब भी करवानी पड़ेगी, लेकिन पॉइंट के हिसाब से देखें तो यही सही है, ठीक है। इंडिया पोस्ट की साइट पर आप देखें चार किलोग्राम से अधिक वजन होगा तो आपको पार्सल की रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी, तो ये लाइन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, customs control is exercised on exercised on which of the following, निम्नलिखित में से किस पर सीमा शुल्क नियंत्रण का प्रयोग किया जाता है? Articles posted in India to be delivered in India. तो सबसे पहले अगर आर्टिकल को आप इंडिया में ही पोस्ट कर रहे हैं और उसका वितरण भारत के भीतर ही होगा। Article posted in India to be delivered outside limits of India, या फिर भारत के भीतर आप आर्टिकल को पोस्ट कर रहे हैं और उसका वितरण भारत की पहुंच से, भारत की लिमिट से बाहर होगा। Article posted outside India to be delivered outside India, Bharat के बाहर ही आर्टिकल को पोस्ट किया गया है और बाहर ही उसका वितरण होना है, या फिर ऑल the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा आपके पास, B, article posted in India, Bharat में आप आर्टिकल को पोस्ट कर रहे हैं और उसका वितरण भारत से बाहर या भारत की पहुंच से बाहर कहीं होगा तब उसके ऊपर सीमा शुल्क नियंत्रण का प्रयोग किया जाएगा। On receiving the directives from customs department, department of post acts upon which of the following, सीमा शुल्क विभाग से निर्देश प्राप्त करने पर डाक विभाग निम्न में से किस पर कार्य करता है? तो डिटेंशन ऑफ आर्टिकल, आर्टिकल को रोक सकता है। Onward transmission of article return to origin, यानी ओरिजिन क्या होता है, जहाँ से आपका आर्टिकल पोस्ट किया गया हो। कलेक्शन ऑफ कस्टम ड्यूटी, ठीक है, सीमा शुल्क का संग्रह करता है। ऑप्शन है आपके पास फर्स्ट और फोर्थ ओनली, सेकंड और थर्ड ओनली, फोर्थ ओनली, या फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ ओनली। आंसर आपका हो जाएगा डी, इन सभी के निर्देश, ये सारे निर्देश दिए जा सकते हैं post office को कि वो लेख को रोक लें या फिर उसको आगे प्रेषित करें या फिर ओरिजिन को यानी कि जहाँ से वो आया उसको वहीं पे वापस कर दें या फिर सीमा शुल्क का संग्रह करें, उसको कलेक्ट कर लें। The postal appraiser who access who assesses postal article for custom control has his office in which of the following। डाक मूल्यांकक जो सीमा शुल्क के लिए डाक वस्तु का मूल्यांकन करता है उसका कार्यालय कहाँ पर स्थित होता है? Foreign post office, custom control office, general post office या फिर डायरेक्टर डायरेक्टोरेट ऑफ कस्टम्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास फॉरेन post office या फिर सब फॉरेन post office में इसका जो कार्यालय है वो स्थित होगा आपके पोस्टल अप्रेजर का।
कस्टम्स कंट्रोल इन्वॉल्व्स, सीमा शुल्क नियंत्रण में क्या क्या शामिल है? Opening of postal articles for examination, परीक्षण के लिए डाक लेखों को खोलना, इम्पोजिशन ऑफ कस्टम ड्यूटी, सीमा शुल्क का अधिरोपण करना, production of documents from sender और एड्रेसी, प्रेषक या फिर प्राप्तकर्ता से जो भी दस्तावेज हैं वो उनसे तैयार करवाना और प्राप्त करना। ऑल the above. यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी, ये सारे ही आपके कस्टम कंट्रोल में इन्वॉल्व होते हैं। Universal Postal Union has its headquarter in, Universal Postal Union का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Bangkok, Thailand, one Switzerland, Washington DC, USA, United States of America में या हांगकांग में? तो क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? बी, वन स्विट्जरलैंड में ये स्थित है। Which of the following statements with respect to aerogram are correct? Aerogram के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? Aerogram is exclusively transmitted by airmail. Airmail सबसे पहले कि जो एरोमेल होता है विशेष रूप से इसे एयरमेल द्वारा प्रेषित करने के लिए बनाया जाता है। Aerogram has no corresponding category in surface mail, और इसका कोई भी सगा संबंधी आपकी सरफेस मेल में आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हमें बताना है, क्या बताना है, करेक्ट कौन सी है? Only first, only second, both first and second, neither first और not second. तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी, दोनों ही ऑप्शंस आपकी जो दी हुई हैं, दोनों ही लाइंस आपकी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, और क्वेश्चन है हमारे पास the general maximum weight limit for foreign air parcel is, विदेशी हवाई पार्सल के लिए सामान्य अधिकतम भार की सीमा क्या है? टू के जी, टेन, फाइव या फिर ट्वेंटी। तो इनलैंड और फॉरेन में आपका सेम ही है, तो ध्यान रखना यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास D. Complaints regarding assessment of custom duty are handled by. अब देखिए आर्टिकल के ऊपर क्या किया जाता है, जब भी कोई कस्टम ड्यूटी लगाई जाती है और प्रेषक को जो आपका एड्रेस ही है प्राप्त करता है उसको ऐसा महसूस होता है कि ज़्यादा उससे चार्जेस ले लिए गए हैं कस्टम वालों ने, तो वो किसको शिकायत करेगा? तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास senior superintendent of post office, principal postal appraiser या फिर senior post master, foreign post office incharge. तो प्रधान डाक मूल्यांकक जो होगा उसको वो कंप्लेंट कर सकता है, उसका जो कंप्लेंट होगी उसका निपटान प्रिंसिपल पोस्टल अप्रेजर के द्वारा किया जाएगा। Receipts for custom duty paid can be issued by, भुगतान किए गए सीमा शुल्क की न-, जो रसीदें होती हैं किसके द्वारा जारी की जा सकती हैं? Foreign post office, head post office, both and B या फिर senior superintendent of post office. तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास C, both and B, foreign post office और हेड post office दोनों के द्वारा किसी के द्वारा भी की जा सकती हैं। Maximum weight of letter accepted in post office can be, डाक घरों में पत्र का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? Not more than four K G, not more than two K G, not less than four K G या फिर not less than two K G. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा not more than two K G, दो किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। तो बी ऑप्शन जो है आपकी ये सही हो जाएगी।
What does C P U means? C P U का क्या मतलब है? कोर प्रोसेसिंग यूनिट, उसके बाद है आपके पास कमांड प्रोडक्शन यूनिट, उसके बाद सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट या फिर क्रिटिकल प्रोसेसिंग यूनिट। क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? सी, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास C. What do the letters R M stands for? R M जो अक्षर है इसकी हमें फुल फॉर्म बतानी है, क्या इसका अर्थ है? Remote access master, random access memory, recent activity meter या फिर रिमोट एनालॉग मॉनिटर। तो यहाँ पे रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका सही आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। वन मेगाबाइट इज, एक मेगाबाइट कितना होता है? ऑप्शन है आपके पास वन जीरो टू फोर किलोबाइट्स के बराबर होगा, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व किलोबाइट्स के, वन थाउजेंड किलोबाइट या फिर two thousand forty, forty eight kilobytes के बराबर होगा। क्वेश्चन का सही आंसर होगा एक हज़ार चौबीस किलोबाइट के बराबर ये होता है। Which of the following is not an input device? इनमें से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है? कीबोर्ड, मॉनिटर, माउस या फिर बार कोड स्कैनर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आएगा आपके पास बी, मॉनिटर जो है ये आपकी आउटपुट डिवाइस होती है, ना कि input device. Which of the following is the software? इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है? Any part of computer which is a physical structure, computer का कोई भी भाग जो एक भौतिक संरचना है। Flexible parts of computer, computer के लचीले हिस्से। Clothes used by computer users या फिर कंप्यूटर उपयोगकर्ताओं के द्वारा पहने जाने वाले कपड़े। Instructions that tell the computer what to do या फिर निर्देश जो कंप्यूटर को ये बताते हैं कि उसको क्या करना है, उसको क्या कहा जाता है? सॉफ्टवेयर कहा जाता है। तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Main circuit structure of a computer is called, computer की मुख्य परिपथ संरचना क्या कहलाती है? ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको कर लेना, एक दो क्वेश्चंस आपको जरूर देखने को मिलेंगे। हार्ड ड्राइव इसको कहा जाएगा, मॉनिटर, मदरबोर्ड या फिर ब्लूटूथ इसको कहा जाएगा। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, इसको मदरबोर्ड कहा जाता है। What is an Ethernet port used for? तो आपका जो ईथरनेट पोर्ट है इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? कनेक्टिंग टू इंटरनेट, इंटरनेट से जुड़ने के लिए। Providing electrical power to the system, system को विद्युत शक्ति प्रदान करना। कनेक्टिंग पेरिफेरल्स या फिर क्रिएटिंग न्यू यूजर्स अकाउंट्स। यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास है connecting to internet, internet, internet से जोड़ने के लिए आपके ईथरनेट पोर्ट का यूज़ किया जाता है। Windows, M A C O S या फिर लिनक्स जो होते हैं आप किसके एग्जाम्पल हैं? तो यहाँ पे ऑप्शंस आपकी बोली है internet service provider, web browsers हैं, world files on the computers या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा आपके पास डी। उसके बाद आपके पास यहाँ पे एक कोड सा दिया हुआ है, ठीक है, H T T P slash W W W dot India post dot G O V dot in is an example of which of the following. तो हमें बताना है किसकी एग्जाम्पल है।
एक यूआरएल है या फिर एन एक्सेस कोड है, डायरेक्टरी है या फिर सर्वर है। क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, यह एक यूआरएल कोड है। यूआरएल की फुल फॉर्म आप देख लेना क्या होती है, इंपॉर्टेंट है। तो इसी के बीच में आप मैंने बोला था जैसे आपके जीके के क्वेश्चंस भी मिक्सअप हैं तो वो भी हम कर लेते हैं साथ में। ऑप्शन है आपके पास Chambal, Betwa and Ken are tributaries of which of the following. Chambal, Betwa, Ken निम्न में से किसकी सहायक नदियां हैं? आपने ध्यान से अगर पहले क्वेश्चन पेपर को देखें जो पहले करवाए हैं तो उनमें भी मैंने यही बोला था आपका नदियों से संबंधित एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो यहाँ पे वही पूछा गया है चंबल, बेतवा और केन जो है किसकी सहायक नदियाँ हैं? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या फिर गोदावरी। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास भी यमुना नदी की सहायक नदियाँ हैं। The Western Ghats are also known as पश्चिमी घाट को और किस नाम से जाना जाता है? सतपुड़ा, शिवालिक, उसके बाद सह्याद्री या फिर मालवा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा आपके पास सी, सह्याद्री के नाम से इनको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास Doddabetta है situated in which of the following. Doddabetta जो है निम्न में से किस में स्थित है? नीलगिरी हिल्स, उसके बाद है अनाईमलाई हिल्स या फिर ये हमारे पास दिया हुआ है कार्डामोन हिल्स या फिर गारो हिल्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ए, नीलगिरी हिल्स में ये स्थित है। Hirakud hydro electric power project is on which of the following. Hirakud जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस पर स्थित है? गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा या फिर महानदी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास महानदी पर ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास एंथ्रेसाइट, उसके बाद है बिटुमिन्स या फिर उसके बाद है लिग, लिग्नाइट या फिर पीट जो है किसकी किस्में है? ऑप्शन है आपके पास कोयल, आयरन और उसके बाद है माइका या फिर जिंक। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, कोयल जो होता है, कोला जो होता है उसकी ये किस्में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास which is the upper house of the Indian parliament. भारतीय संसद का ऊपरी सदन कौन सा है? तो ये क्वेश्चन भी मैंने जब भी वीडियो करवाई है आपको जीके के लिए बोला है कि आपके संसद से संबंधित, राज्यसभा और लोकसभा से संबंधित एक एक क्वेश्चन जरूर आएगा। तो देखिए यहाँ पे वही है which of which is the upper house of Indian parliament. भारतीय संसद का ऊपरी सदन जो है वो कौन सा है? लोकसभा है, राज्यसभा, ग्राम सभा या फिर विधानसभा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा बी, ठीक है, आपकी राज्यसभा जो है ये पार्लियामेंट का अपर हाउस है। The minimum age to become a member of the Rajya Sabha is, Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 21 ईयर्स, 30 ईयर्स, 25 ईयर्स या फिर 28 ईयर्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपके पास बी, 30 साल होनी चाहिए minimum age. How many high courts are there in India? Bharat में कितने उच्च न्यायालय हैं? हाई कोर्ट्स की बात की गई है 25, 27, 30 या फिर 32। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास ए, भारत में टोटल आपके हाई कोर्ट जो है वो 25 हैं।
Who was the chairman of the constitution drafting committee? संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास बी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। आपके जो भी कॉन्स्टिट्यूशन था, संविधान की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थे, उसके चेयरमैन थे। उसके बाद आपके पास Jnanpith award is given for excellence in the field. तो ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? विज्ञान और तकनीक, म्यूजिक, लिटरेचर या फिर स्पोर्ट्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा यह आ जाएगा आपके पास सी, लिटरेचर, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। तो उसके बाद हमारे MATHAMATICS क्वेश्चन है, तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और साथ में अगर नहीं मिला तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ, वहाँ पे पीडीएफ हम आपको दे देंगे, क्योंकि इनको करवाना अब इतना आसान नहीं है, पेपर आपके बहुत नज़दीक आ चुके हैं। तो पीडीएफ तो हमने बना दी, अब वो आप लेना चाहते हैं मैं हमें कर सकते हैं मैसेज स्क्रीन पे दिए नंबर पे और क्लासेस ज्वाइन करके ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आगे हमारे पास क्वेश्चन फिर से डिपार्टमेंट वाला, क्योंकि अभी तीस ही क्वेश्चन हुए थे आपके डिपार्टमेंट वाले। KVP may be prematurely close in which of the following cases. इनमें से हमें बताना है केवीपी क्या होते हैं आपके केवीपी, किसान विकास पत्र। प्री मैच्योर यानी कि समय से पहले जो उसका निर्धारित समय होता है कि इतने समय के बाद आपका ये मैच्योर होना था, पूरा होना था, जैसे आरडी आपकी पाँच साल के बाद होगी, उसी तरह से अगर आप उसको समय से पहले बंद करवाते हैं तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाती है कि आप करवा सकते हैं, लेकिन हो सकता है उसमें आपको इंटरेस्ट कम मिले, सेविंग का इंटरेस्ट मिले या फिर कुछ डिडक्शन हो जाए आपके अमाउंट की। तो इस तरह से ये होता है। तो ये ध्यान रखना कैसे कैसे होगा। तो after 2.5 years from date of deposit, जमा करने की तिथि से ढाई वर्ष बाद, या फिर after one year from date of deposit, after two years from date of deposit, या फिर after fifteen years from date of deposit. तो जो किसान विकास पत्र होते हैं इनको आपने जिस डेट को खुलवाया उस डेट से ढाई साल के बाद आप इनको बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास A. Which of the following facilities on post office saving account can be availed on request? अनुरोध पर डाकघर बचत खाते पर निम्न में से कौन सी सुविधा का लाभ उठाया जा सकता है? ATM card, e banking, mobile banking, Aadhaar seeding या फिर ऑल the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका डी। इन सारी सुविधाएं आपको मिल सकती हैं। एटीएम कार्ड आप ले सकते हैं, e banking, mobile banking, Aadhaar seeding वगैरह, ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती हैं। उसके बाद what is a joint A account. Joint A account का क्या मतलब होता है? एक जॉइंट बी अकाउंट होता है, एक जॉइंट ए अकाउंट होता है। तो देखिए अकाउंट को अगर खुलवाने वाले हैं तो वो तीन अडल्ट मिलकर खुलवा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, account can be operated by either of the account holders, खाता किसी भी खाता धारक द्वारा संचालित किया जा सकता है। उसके बाद हमारे पास बोला गया accounts has to be operated by all account holders in each case, प्रत्येक स्थिति में खाता सभी खाता धारकों द्वारा संचालित किया जाएगा। Account is same as joint B account, तो ठीक है आपका जैसे जॉइंट बी अकाउंट है सेम वैसा ये भी है, none of the above. Question का सही आंसर होगा अभी। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझा देता हूँ एक्चुअली है क्या चीज़। अब जॉइंट ए और जॉइंट बी अकाउंट आपने बड़ी बार पढ़ा होगा। अब ये देखिए जॉइंट ए अकाउंट का क्या मतलब है।
तो जैसे हमारे पास यहाँ पे दिया है account has to be operated by all account holders in each case. तो जॉइंट ए अकाउंट का मतलब है कि आपके जितने भी अकाउंट होल्डर्स हैं उन सभी के द्वारा इसको ऑपरेट किया जाएगा। लेकिन जॉइंट बी अकाउंट की बात करें तो उसमें आपका देखिए कोई भी दोनों में से ऑपरेट कर सकता है। अगर आपका कोई भी वहाँ पे जाता है तो वो उसको ऑपरेट कर सकता है आराम से post office में जाके। लेकिन जो जॉइंट ए अकाउंट होगा वो सभी अकाउंट होल्डर्स को ऑपरेट करना पड़ेगा प्रत्येक स्थिति में। जैसे आप अगर पैसे निकलवाने तब भी दोनों को देखना पड़ेगा। लेकिन जॉइंट बी में ऐसा नहीं है, उन दोनों में से अगर मिलकर किसी ने खुलवाया है, दो आपके अडल्ट ने मिलकर खुलवाया है, तो दोनों में से कोई भी उसको यूज़ कर सकता है। Which of the following statements with respect to maturity of PPF are false? PPF की परिपक्वता के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? On maturity depositor can retain maturity value in or his account without further deposit at applicable PPF rates. सबसे पहले इसकी मैच्योरिटी पीरियड होने पर जो जमा करता है लागू पीपीएफ दरों पर इसे आगे जमा किए बिना अपने खाते में परिपक्वता मूल्य बरकरार रख सकता है। ठीक है, जो भी आपके पीपीएफ रेट्स एप्लीकेबल होंगे। On maturity depositor may extend PPF account for further block of 15 years at applicable PPF interest rate. अब देखिए पीपीएफ जो आपका अकाउंट होता है पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट होता है, पंद्रह साल के लिए होता है। और इसमें क्या बोला गया कि पंद्रह साल का जो पीरियड है वो खत्म होने के बाद आप इसको नेक्स्ट पंद्रह साल के पीरियड के लिए ब्लॉक कर सकते हैं, उसका आगे बढ़ा सकते हैं। उसके बाद बोथ ए एंड बी या फिर नाइदर ए नोर बी। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, फॉल्स बताना है, तो फॉल्स हो जाएगी आपकी बी। ठीक है, ए ऑप्शन आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन बी ऑप्शन आपकी गलत है। इसको सिर्फ आप पाँच साल के पीरियड के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। पहले आप पंद्रह साल के लिए इसको खुलवाएंगे, प्लस पाँच साल के लिए आप इसको और आगे बढ़ा सकते हैं। टोटल कितना हो जाएगा, ट्वेंटी ईयर्स, यहाँ पे फिफ्टीन दिया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement with respect to S S A are correct. Sukanya Samriddhi account के संबंध में कौन सा कथन गलत है, सॉरी यहाँ पे कौन सा कथन सही है, करेक्ट पूछा गया है। It can be opened with minimum rupees two fifty. अगर खाता आपको खुलवाना है दो सौ पचास रुपये से आप खुलवा सकते हैं मिनिमम, यानी कि दो सौ पचास रुपये से खुल जाएगा। Maximum one lakh fifty thousand in the financial year with subsequent deposit in multiple of fifty. और उसके बाद पचास रुपये के गुणांक में एक वित्तीय वर्ष में डेढ़ लाख रुपए आप इसमें जमा कर सकते हैं। फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ लाख रुपए मैक्सिमम आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। Maximum twelve deposits can be made in a financial year. एक वित्तीय वर्ष में बारह जमा इसमें आप कर सकते हैं, यानी कि ट्वेल्व बार, बारह बार आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। Deposit can be made up to completion of fifteen years from the date of opening. खाता खुलने की पंद्रह साल पूरे होने तक आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, एट्टी फाइव की जो सही ऑप्शन आएगी आएगी आपके पास सी। आपकी फर्स्ट और थर्ड जो है सही है। ठीक है, मिनिमम आप S S A account two fifty rupees से खोल सकते हैं। एक वित्तीय वर्ष में, एक फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ लाख रुपए आप इसमें जमा कर सकते हैं। और इसमें दूसरी जो है कि आप इसमें एक जब आपने अकाउंट खुलवाया उस तिथि से लेके चौदह साल तक आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं, यानी कि पंद्रह साल तक इसमें आप डिपॉजिट कर सकते हैं। और यहाँ पे इसमें मैक्सिमम आप जितनी मर्जी चाहे उतनी डिपॉजिट कर सकते हैं एक साल में, कोई ऐसी लिमिट नहीं है।
तो यहाँ पे आपकी जो सी ऑप्शन है ये सही हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास मैच दी फॉलोइंग, इन दोनों को मिलाना है। Saving schemes interest compounding frequency, तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो आपके बचत बैंक योजना होती है उनके ऊपर जो ब्याज लगता है वो किस तरह से लगता है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, मैंने अच्छे से पढ़ाया था कि कौन कौन से अकाउंट पर कैसे आपका ब्याज लगता है, कुछ पर क्वार्टरली लगता है, कुछ पर मंथली लगता है, कुछ पर एनुअली लगता है, ठीक है। तो ये सारे आपको पता होने चाहिए। सबसे पहले फाइव ईयर टी डी के अकाउंट की बात की गई है, तो आपको पता है आपके जो टी डी अकाउंट के ऊपर इंटरेस्ट लगता है वो कैसे लगता है, आपका क्वार्टरली लगता है, ठीक है, त्रैमासिक रूप से आपका लगता है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम की बात करें तो यहाँ पे क्वार्टरली लगता है, ठीक है, और पेड किया जाता है, क्वार्टरली पेड इसको कर दिया जाता है। एम आई एस की बात करें, मंथली इनकम स्कीम की बात करें तो ये तो सा, साफ पता है एम आई एस है मंथली इनकम स्कीम है, यानी कि हर महीने आपको ब्याज मिलेगा। और एस एस ए की बात करें, इसके ऊपर जो आपका इंटरेस्ट मिलेगा वो आपको एनुअली मिलता है। तो यहाँ पे इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, आपके यहाँ पे इसका हो जाएगा बी, यानी कि पहले का बी, तो ये हमारे पास बी और सी दोनों ऑप्शंस में दिया हुआ है। उसका सेकंड है एस सी एस एस का सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम का जो है क्वार्टरली और पेड, ठीक है, तो यहाँ पे इसकी सी ऑप्शन सही आ जाएगी, ठीक है, तो इसका मतलब ये दोनों में दिया हुआ है। उसके बाद थर्ड की बात करें एम आई एस की, ए हो जाएगी, मंथली इनकम स्कीम में आपको मंथली मिल जाता है, तो सी ऑप्शन जो आपकी करेक्ट हो जाएगी। India Post Payment Banks provide a variety of product and services. Which of the following service are not provided by IPPB? India Post Payment Bank विभिन्न प्रकार के उत्पाद और सेवाएं प्रदान करता है। निम्न में से कौन सी सेवाएं IPPB द्वारा प्रदान नहीं की जाती हैं? Bills and utility payments, bill और उपयोगिता भुगतान, करंट करंट अकाउंट जो है ये आपको सुविधा मिल जाती है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ठीक है, डीबीटी जिसको कहा जाता है। फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट्स की बात करें तो ये आपको नहीं मिलता है आईपीपीबी में, ठीक है। आरडी के अगेंस्ट आपको लोन मिल जाएगा, पीपीएफ में आप डिपॉजिट कर सकते हैं, एसएसए में आप डिपॉजिट कर सकते हैं, स्वीप इन स्वीप आउट की आपको मिल जाती है सुविधा, रिचार्ज कर सकते हैं, उसके बाद आप इसमें अपने अकाउंट्स में डिपॉजिट वगैरह कर सकते हैं, मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, ये सारी मिलती है। लेकिन पीपीएफ अकाउंट, सॉरी आपका जो आप टीडी अकाउंट है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट है, ये आप नहीं खोल सकते हैं। Which of the following is not a payment bank, इनमें से हमें बताना है कौन सा पेमेंट बैंक नहीं है। Airtel payment bank, NSDL payment bank, India post payment bank या फिर सीडीएसएल बैंक। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सीडीएसएल पेमेंट बैंक जो है ये पेमेंट बैंक नहीं है। What does C N twenty two and C N twenty three indicate? C N twenty two और सी एन ट्वेंटी थ्री क्या दर्शाता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस क्या बोलेंगे आपके पास, forms used for booking domestic parcel, घरेलू पार्सल की बुकिंग के लिए आपको ये प्रपत्र देने पड़ेंगे। उसके बाद हमारे पास दूसरी ऑप्शन क्या बोली गई है, forms for custom declaration, custom declaration सीमा शुल्क घोषणा के लिए प्रपत्र हैं। उसके बाद उसके बाद हमारे पास बोला गया forms for depositing P L I premium, P L I premium जमा करने के लिए आपके पास ये फॉर्म है। या फिर they are categories of bar code for track and trace, track और ट्रेस करने के लिए आपके पास ये फैसिलिटीज़ हैं। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा आपके पास, forms for custom declaration, custom declaration के लिए ये फॉर्म्स हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है department of post offers 25% discount to its VNPL. VNPL क्या होता है? Book now pay later corporate customers for monthly revenue. डाक विभाग अपने वीएनपीएल कॉर्पोरेट ग्राहकों को कितने मासिक राजस्व के लिए 25% छूट देता है? ऑप्शंस क्या बोली गई आपकी यहाँ पे बोली गई है पचास लाख से, सॉरी, पाँच लाख से लेके 25 लाख रुपए तक, 25 लाख एक रुपए से लेके 1 करोड़ रुपए तक, 1 करोड़ एक रुपए से लेके 5 करोड़ तक, या फिर 5 करोड़ से अधिक होने पर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपके पास सी, 1 करोड़ एक रुपए से लेके 5 करोड़ रुपए तक आपको 25% और 5 करोड़ से अधिक होने पर आपको 30% मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है authorised balance in post office include. और डाकघरों में अधिकृत शेष बैलेंस। अब देखिए ऑथराइज किया जाता है मिनिमम और मैक्सिमम आपको कितना बैलेंस रखना है, तो यहाँ पे वही बात की गई है कि क्या क्या कहा जाएगा उसको, मिनिमम कैश बैलेंस होगा ऑथराइज बैलेंस या फिर maximum cash balance. Maximum balance to be held in postage and other non postage stamps, ठीक है, डाक टिकटों के रूप में आपको अधिकतम कितने बैलेंस अपने पास रखना है। ऑल the above, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी। यही मतलब होता है ऑथराइज बैलेंस का कि मिनिमम या मैक्सिमम आपके पास कैश कितना होगा, या फिर आपके पास जो पोस्टेज स्टैम्प या नॉन पोस्टेज स्टैम्प्स हैं उनके रूप में आप कितना मैक्सिमम अपने पास रख सकते हैं। The amount found excess in course is at SO is entered under. SO counter पर अधिक पाई जाने वाली जो राशि होती है उनको कहाँ पे दर्ज करना चाहिए? UCR, miscellaneous GI, both and V या फिर नन ऑफ the above. Question का सही आंसर होगा यूसीआर। अनक्लासीफाइड रिसीट्स में इनको लिया जाता है। लेकिन यहाँ पे मुझे भी थोड़ा सा कंफ्यूजन है, कहीं इसका आंसर आपके पास ए और बी दोनों ना हो, तो ये एक बार आप क्रॉस चेक जरूर कर लेना आपकी डिस्क्रिप्शन में जाके, ठीक है, कमेंट सेक्शन आप चेक कर लेना। Sealed account bag before dispatch should be under the custody of. प्रेषण से पहले सीलबंद जो अकाउंट बैग होता है वो किसकी हिरासत में होना चाहिए? तो अकाउंट बैग हमारे पास जो एसओ होते हैं वहाँ के बनाए जाते हैं, वहाँ बनाकर किसके पास रखा जाएगा? Treasurer, sub account PA, sub post master या फिर डिपॉजिट पीए। क्वेश्चन का सही आंसर होगा सब पोस्ट मास्टर की हिरासत में उसको रखा जाता है। Unclaimed unregistered articles are sent to RLO after days. लावारिस अपंजीकृत लेख कितने दिनों बाद आरएलओ को भेजे जाते हैं? 2 दिन, 5, 7 या फिर 10 दिन बाद? 7 दिन के बाद भेजे जाते हैं, ठीक है, जिनका कोई भी अता पता नहीं है कहाँ से आए हैं कहाँ गए हैं, ठीक है, अनक्लेम है, कोई भी उसके ऊपर क्लेम करने वाला नहीं है, लावारिस की तरह, उनको 7 दिन के बाद आरएलओ को रिटर्नड लेटर ऑफिस को भेज दिया जाएगा। Post masters order book contain, post master आदेश पुस्तिका जो होती है उसमें क्या होता है? Temporary arrangements made in case of absence. तो जब भी कोई आपके कार्यालय में, पोस्ट मास्टर के कार्यालय में कोई भी आपका क्लर्क है या कोई भी एबसेंट होता है तो उसके लिए क्या किए जाते हैं? टेम्परेरी अरेंजमेंट्स किए जाते हैं, अस्थायी व्यवस्था की जाती है, वो उसमें होने चाहिए, पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक में उसको दर्ज करना चाहिए। अनयूजुअल ओकरेंसेस, असामान्य घटनाएं, result of quarterly examination of stock and bags, stock और बैग की तिमाही परीक्षा का परिणाम होना चाहिए उपयुक्त सभी। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास डी। ये सारी चीज़ें आपकी इसमें होनी चाहिए पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक में।
C I F stand for C I F की फुल फॉर्म आपको बतानी है, customer information file, customer identity file folio, उसके बाद है कस्टमर आइडेंटिफिकेशन या फिर काउंटर इंटेलिजेंस फाइल। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आपके पास? कस्टमर इन्फॉर्मेशन फाइल, ग्राहक सूचना फाइल। किफ आईडी क्या होता है? जब भी आप अकाउंट खुलवाते हैं post office में, कोई भी नया कस्टमर आता है, सबसे पहले उसकी किफ आईडी बनाई जाती है, उसके बाद अकाउंट खोला जाता है, तो वो एक क्या हो जाती है, उसकी post office में सूचना हो जाती है कि अब ये आईडी उसके लिए हो गई, उसका जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह है उसमें रहेंगे। The maximum balance for A S S A account is, S S A के खाते के लिए अधिकतम शेष राशि क्या है? ऑप्शन है डेढ़ लाख रुपए, दस लाख रुपए, पाँच या फिर नो लिमिट, कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक है, मैक्सिमम कितना भी डिपॉजिट इसमें हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in C V S environment the commission to agent are paid. C V S परिवेश में एजेंटों को जो कमीशन दिया जाता है वो कैसे दिया जाता है? कैश दिया जाता है, उनको चेक दिया जाता है या फिर उनके सेविंग अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। ऑल दी अबव क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी, ठीक है, credit to their saving account, उनके बचत खाते में क्रेडिट कर दिया जाता है। C T S stand for, C T S की फुल फॉर्म आपको बतानी है, चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम या फिर चेक ट्रंकेशन सिस्टम या फिर cheque transfer system, none of the above. तो क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास भी चेक ट्रंकेशन सिस्टम होती है इसकी फुल फॉर्म। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following statements is correct. इनमें से हमें बताना है कौन सा कथन सही है। एस पी, एस पी क्या होता है? Speed post article. Bar code generally starts with letter E. आपके जो स्पीड पोस्ट के ऊपर बार कोड चिपकाए जाते हैं जनरली सामान्य तौर पर ई वर्ड से शुरू होते हैं, followed by first letter of the name of circle. उसके बाद जो फर्स्ट लेटर होगा वो सर्कल का नेम होगा। Which article is being booked, जहां पे आर्टिकल को बुक किया गया है। Registered letter bar code generally starts with letter R, और जो आपके रजिस्टर्ड लेटर्स होंगे, पंजीकृत पत्र होंगे, वो आर वर्ड से शुरू होंगे। फर्स्ट लेटर यहाँ पे सर्कल का होगा, तो यहाँ पे only first second, both first and second neither, तो करेक्ट पूछा गया है, ठीक है, कौन सा सही है, दोनों ही सही है, तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगाओ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, और सभी कमेंट सेक्शन ज़रूर चेक करना। अगर मुझे भी कहीं पर महसूस हुआ मैंने किसी क्वेश्चन का आंसर गलत बताया तो मैं कमेंट सेक्शन में उसको आंसर पिन ज़रूर कर दूंगा, तो आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। और साथ में रेगुलर क्लासेज चल रही हैं, आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज हमें कर सकते हैं, क्योंकि पीडीएफ फाइल्स आपको हम वहाँ पे प्रोवाइड करवा देंगे। MATHAMATICS, GK और रीजनिंग भी आप साथ में कर सकें, और साथ में आंसर की भी आपको इन क्वेश्चंस की मिल जाएगी, तो आपको पढ़ने में और ज़्यादा आसानी हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।